प्रपया अपना उत्भोधन प्रसुप करने का कर्स करें आज लखीनपूर जनपर के लिए एक बहुत ही हर्ष का दिन है, सौभागी का दिन है हमारा जिला जो कृषी प्रधान जिला है, महावे कृषी महाविज्याले इस्थापना करने के लिए मुख्य अतिति के रूप में हमारे प्रधेश के यसुषी मुख्य मंतरी जिनके लेतरत में आज पूरा प्रधेश बहुत ही तेजी से रितास के रास्ते में बढ़ रहा है ऐसे आदर्णी महाराज मानी योगी आदित्यनाथ जी, हमारे कृषी मंतरी जो को हमारे प्रधेश अद्यक्षी भी रहे आदर्णी सुर्परताप साही जी, धौरारा की हमारी सांसत, स्रीमती रेखा वर्मा जी दूसरे हैं श्री अमित कुमार बर्मा, गराम बाबरपुर, विकास खंग बाके गंग जन्पध हमीरपुर तीसरे किसान हैं श्री सर्दार मंगा सिंह, गराम भीरा, विकास खंग बिजुआ, जन्पध हमीरर लखीमपुर चोथे किसान है श्री अनुकम बाजपेई ग्राम बर्खेडवा दिकासकन लखीमपूर जनपद लखीमपूर पारत पाता के अच्छा बीज चाहिए मार्केट चाहिए इन सब स्विवधाओं से यहां के किसानों को जोड़ने के लिए आज किर्सी महाविध्याले के प्रतम भीच का एक कारे लोकारपित करने के साथ ही जनपद लखीमपूर घीरी वास्यों को यह मैं अरपित कर रहा हूँ साथी किर्सी विज्ञान केंद्र जो किसानों को खेती की तकनीक देने के एक आधारभूत काई है जो यहाँ पर जीर्ण सीर्ण स्किती में था उसके पुनरद्धार के कारवाई के साथ ही लखीमपूर खीरी में एक नए किर्सी विज्ञान केंद्र कोवियम सुरू करना चाहते हैं जितना बड़ा छेतरफल इस जनपद का है एक ही किर्सी विज्ञान केंद्र था और वह भी अत्यंत ही दैनिये इस्तिकी में था इसलिए इस जनपद में एक और किर्सी विज्ञान केंद्र स्थापित हो इस दृष्टी से हम लोगों ने उस पर भी कारे करना प्रारंब कर दिया है और मैं विज्ञास बेक्ति करताओं के किर्सी महारी त्याले ता दो किर्सी विज्ञान केंद्र आने वाले समय में लकीम पूर खीरी के किसानों के लिए यहां के नौजवानों के लिए मेल के पत्थर साबित होंगे और देस और दुनिया में इस घरती की मेहनत इसकी उपजाओपन और यहां के किसानों के प्रिस्रम का लोहा आप सब मनवाने में सफल होंगे इसके लिए मैं आप सब को फिर्दे से अपनी सुपकामनाई देता हूँ आप सब को मैं उसर पर कोटी कोटी दाई देता हूँ वायो बेनो हम सब जानते हैं कि अगर किसान पिछली सरकारों के राजनितिक एजेंडे का हिस्सा होता तो इस देश में किसान आत्महत्या नहीं करते आजादी के बाद पहली बार किसान राजनितिके अंदर किसी सरकार के जेंडे के हिस्से बने तो तब जब मई 2014 में प्रधान मंतरी की रूपने से नरेंद्र मोदी जी ने सपत घ्रण किया और उन्होंने अपने पहले ही भासन में इस बात का उल्ले किया था उन्होंने कहा था इस बात को उनले किया था कि हमारी सरकार किसी डेक्टी, किसी चाती, किसी मत और किसी मजभग के लिए नहीं इस देश के अंदर गाउं, गरीब, किसान और नौज़वान के लिए कारिक लोगी गाउं भी आ गया था, किसान भी आ गया था, नौजवान भी आ गया था और इसके साथ ही उन्होंने इस बात को ले किया था कि धर्ती माता हमें सब कुछ देती है हम अपने स्वयम के स्वास्त की चिंता करते हैं लेकिन इस धर्ती माता किους वास्ति की चिंता नहीं करतें और उन्होंने तभी स्वायल हेल्थ काड की भोचना की थे स्वायल हेल्थ काड यानि मिरदा परीक्षन के काड भेश पेंदर किसानों को बितरन की एक व्योस्ता प्रारंभ की सथ मुच जिन किसानों ने स्वायद हेल्ट काड़ के साथ अपनी खेती को जोड़ा और मांग के अनुरूफी वे तत्तो दिये वहाँ पर किसानों ने कम लागत में ज़्यादा उत्पादन करना भी सीखा जहां पनम के वल देखा देखी उर्वरक डालते हैं फंटलाइजर डालते हैं केमिकर डालते हैं खेती की उर्वरता भी कम होती है और खेती का लागत भी बढ़ता है और उत्पादन भी कम होता है पहले बार हुआ जब देश के किसानों की आत्मा को चूने वाले उन भानात्मंत मुत्तों को उठाने का कारें देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी जी ने किया और उसके बाद उन्हाने प्रधान मंत्री फसल बीमा योजना है प्रधान मंत्री किर्शी सिचाई योजना है MSP के माध्यम से लागत का डेड़ गुना दाम किसानों को देने की कारवाई हो या फिर जब प्रदेश में भारती जनता पार्टी की हमारी सरकार बनी तो पहले ही प्रधान मंत्री जिने इस बात का उले किया था क्यों तर्देश में सरकार बनेगी तो क्या होगा पहले ही कैबनेट में लगो और सीमान ते किसानों के एक अलाग रुपे तक की करज माफ होंगे और भाईो बेनो मुझे बताते हैं प्रसंता है हमारी सरकार ने जो आप से वाइदा किया था उस वाइदों को पूरा किया आजादी के बाद पहली बार बिना भेद भाव के देश के बारा करोड किसानों को यानि साड करोड लोगों को छे हजार रुपे सालाना प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी देने की द्योस्ता की गई और पहली बार जब हम लोग 2017 में सत्ता में आए मैंने उस समय देखा था कि गन्ना किसानों का छे वर्सों का गन्ना मुल्ले का बकाया तब बकाया था मैंने जब पूछा ये कैसे होगा लोग कहते थे नहीं हो पाएगा मैंने तबहीं कह था मैंने का इस सीजन के अंदर-ंदर ए गन्ना मुल्ले का वुक्तान करना होगा और आज मुझे बताते हुए प्रसंटा है कि नौ चीनी मिलें आपके जन्पात लखीन पूर खीमी में है तीन चीनी मिलों पर बकाया था है बाकि से चीनी मिलों ने अपना गल्य मुल्य का भुक्तान किया है और इन तीनी तीन चीनी मिलों पर भी हम लगाम कसने वाले हैं बहुत सक्त कारवाई करने वाले हैं जिससे समय पर गन्ना मुल्य का भुक्तान किसानों का हो सकते हैं किसान भायों का सोसर करने की छूट हम किसी को नहीं देने वाले हैं और अगर किसी ने गलत फाई में पाली होगी यो किसानों के गन्ना मुल्य का भुक्तान रोक करके स्वयम कमाई कर लेगा ऐसा नहीं होगा अभी हमने महराज गंज में एक चीनी मिल को निलाम करते हुए किसानों का गन्ना उठाना पड़े इसके लिए अच्छा होगा कि समय रहते हैं सभी गन्ना किसानों का गन्ना मुल्य का भुक्तान होना चाहिए कल हम लोगों ने लखनों में एक वेड़ पोर्टल और एक किसान एप लागू किया है हमने गन्ना समीतियों को फिर से पनरचीवित करने की कारव लख्त हो और साथ-साथ किसानों के गन्ना को को एभड तोली करने का दुस्ताहस भी न कर सके और अगर करेगा तो फिर बहुत सक्ट कारवाई करने की तैयारी होगी इसी पुर्षे भैयों बेनों ये टेक्नलोजी के साथ जोड़ने की कारवाई किसानों के हितों को ध्यान पाउसी नखीम पुर्खीरी जन्पत के अंदर नहीं थी किसानों की पच्छ को नहीं खरीदा जाता था लेकिन हमने सक्ती से इस बारे में ब्योस्ता बनाई पिछले दो वर्सों में हमने तीन-तीन हजार केंद्र प्रारंब किये थे और इस बार प्रदेश के अंदर पांच हजार क्रे केंद्र हमने स्तापित करने के लिए कहा है कि हर जन्पत में जहां भी किसान मांग करें वे लोग वहाँ पर विबिन्दे विभागों के दोरा जिन संस्ताओं के दोरा क्रेकेंद्र स्तापित के जाने हैं वे क्रेकेंद्र स्तापित करते वे किसानों को जागरूख भी करें लेकिन साथ साथ किसी किसान को परिशानी नहों ये भी सुनिश्चित करें और जिस किसान की उपद को आपने तोल लिया है बहतर घंते के अंदर आधी जीएस के माध्यम से उसके खाते में पैंसे देने की विए वस्ता भी सुनिश्चित कर दीजे जिस से किसान को फिर से पैसे के लिए भटक ना ना पड़े